किया इसका रिस्क का जो एक पीक होता है वो जानलेवा भी हो सकता है वाइरस का अब देखिए मैंने कहा कुछ वाइरस ऐसे हैं जो हमारे ब्रेन पर हमला करते हैं मुझे आज भी याद है रेवीज का मरीज यह कुटा काटे की बिमारी को रिबीज कहते हैं हाइडरोफोबिया जब मैं इंटर्शिप करता था आज से 30 साल पहले उस जमाने में गाउं देहात में कुटा काटने की घटनाएं होती थी लोग लेके आते थे मरीज को चार पाई पे लेटा के चार लोग और उसको रस से होती है और उसको बचा पाने की बी कोई तरीका हमारे पास नहीं था तो वाइरल बीमारियां इंकेसलाइटिस आप ने गोरखपur में सुना जी वाइरल इंकेफलाइटिस है जैपनी जन वाहां हो रही है वाइरल डिजीज जी एचाइवी हो जाता है वाइरल डिजीज ह HIV के बाद में आप उसको multiply न करे तेजी से न पहले उसका प्रयास करते हैं लेकिन मौत के वारंट पे दसकत्तों हो जाते हैं तो वाइरल को सिर्फ ये समझ लेना कि अरे ये तो वाइरस है ये तो ठीक हो जाएगा आसान सा है ये हमारी समझ से हमेशा सही द्रिष्टिकोन नहीं है वाइरस भी खतरनाक हो सकते हैं क्योंकि वाइरस एक व्यक्ति नहीं है एक इक समू है इसमें अलग-अलग तरह के वाइरस हो सकते हैं अब वह कौन सा वाइरस है ये इस पे निर्भर करेगा कि वो किस प्रकार से व्यभार करेगा और यह समझ इनके चिकत्सक को होनी चाहिए तो सर जैसा कि शुरुबात में जो आपने कहा था कि वाइरल फीवर के अगर हम बात करें जब तक आपको कोई असुविधा ना हो आप उसको जहते रहें देखिए वाइरस से लड़ने के लिए दवाइयां बहुत सीमित हैं या तो हमारे पास में फ्लू वाइरस से लड़ने के दवाईया हैं वुझतमविर कोरी के हैं तो यह कुछ दवाईयां जो एसि दवाईया हैं जो 2-4 वाइरस हैं हर्पी सिम्प्लेक्स के लिए हर्पी जॉस्टर के लिए हमाशाव हैं तो यह बकी ज्एंप हट्रुबा exploradiz ह 누mesi तो हम उनके साथ में सीधी लडाई नहीं लड़ सकते हैं लडॉर कौन रहा है लडाई शरीर लड रहा है है तो हमशे लड़ने के प्रयास को अपनी सुरक्षा करने के प्रयास को अगर मजबूत कर सकते हैं तो करें मल्टी विटामिन दें टॉनिक्स दें परियाप्त रेस्ट दें उसको ठीक है तो जिससे वो अपनी एनरजी अधर उदर डिसीपेट ना करें और पूरी शक्ति से लड़ाई लड़े और अपनी सुरक्षा करें होता क्या है कि नहीं साब इसको परसेटमॉल खेला दो बुखार उदर जाने दो और स्कूल भेदो काम करने चले जाओ तो आपने शरीर लड़ रहा था अपनी सुरक्षा कर रहा था आपने उसकी सुरक्षा पर रोक लगा दी तो आप तो वाइरस को अपर हैंड आपने और यह जानलेवा भी हो सकता है तो हम कैसे पहचानेंगे कि यह वाइरल फीवर है या एक नॉर्मल जो आम भाशा और दूसरे बुखारों में से कोई है वाइरस आपके पास हम कोई SMS भेजते हैं वो तीजी से फैलने लगता है इन से उनके उनके पास उनके वहां से आगे ग जो है वो विशानू है जो बीमारियां न केवर लोकल लेविल पर बलकि बड़ी महामारी की तरह होती है स्वाइन फ्लू फैल रहा है दुनिया आतंक के चपेट में है तो स्पैनिश फ्लू में इतने लोग मर गए जितने फरस्ट वर्ड वर में नहीं मरे थे स्वाइन फ्ल सार्स बीमारी थी कोई 10-15 साल पहले की बात है कोरोना वाइरस की वरे से था ऐसी बीमारी है आप देखते हैं गोरखपुर में जैपनीज अनके फिलाइटिस कितना बड़ा कांड हो गया कारणिये के वाइरस से लड़ने के लिए सीधे उपाए आपके पास नहीं है और आप आपको पता है कि इस गोली से वाइरस नहीं मरेगा जो आपके रक्षा पंती के सैनिक हैं वो मर जाएंगे तो वो यह सोच जो है यह हमें कहीं विक्सित करनी होगी रेस्ट बहुत ज़रूरी है वाइरल डिजीज के लिए बच्चे को लोग जबरदस्ती वाइरल फीवर हो फिर भी स्कूल भेजे दे रहें अब वो एक वाइरल फीवर का मरीज दस वाइरल फीवर के मरीज वहां पैदा करके आएगा तो बाई एन लार्ज घर में रखें रेस्ट करें परियाप्त आराम चाहिए अच्छी पॉस्टिक खुराक चाहिए खुब पानी पिलाएं उसको जिसे बॉडी में डिहाइडरेशन न हो बुखार को जब तक असुविधार न हो पैरासिटमॉल भी न दें और पैरासिटमॉल के अत्रिक तो कोई दबा देने का मतलब भी नहीं है और कभी भी बुखार को सामाने तक लाने की कोशिस न करें मतलब सुविधा जनक हदों तक लाना जैसे माली जब बच्चा है अब उसको 102 बुखार है लेकिन आराम से सो रहा है तो कोई कारण नहीं कहमों से जगायों बुखार की दबा दें वो सुविधा जनक हिस्तिति महत अभी सो रहा है अगर वो खेल कुद रहा है तो एक तो यह हो गया है दूसरी चीज़ यह है कि वाइरल बुखार जो है वो घर के तमाम सदस्यों को एक साथ होते हैं हमने पूछा कि साहब और किसी को है हाँ साहब अभी इसकी मां को हुआ था पिता को हुआ था इसके भाई को भी होके चुका है तो अब यह बुखार जो है फैल रहा ह जी तो आंक इन्वाल्व हो गई नांक बह रही है तो नांक इन्वाल्व हो गई मूँ के अंदर छाले निकल आए मूँ इन्वाल्व हो गया गले में दर्द है निकलने में परेशानी है खासी शुरू हो गई छाती इन्वाल्व हो गई खाल में दाने निकल आए जैसे मीज foot and mouth disease, जो तेजी से फैल रही है, यहां भी फैल रही है, लखनौ में भी फैल रही है, इसमें क्या होता है, मूँ के अंदर छाली हो जाते हैं, बच्चा निगल नहीं पाता है, हाथों में छाली निकलाते हैं, चिर्थ दाने वही, पैरों में निकलाते हैं और नितम्मों पे न नीचे वाले पैर भी उसके हो गए नितंब हो गए और मुह के अंदर ये खुरपका मनुश्यों में होने लगा है और इधर एक दम से तेजी से शहर में फैल रहा है और यहीं नहीं अगल बगल के शहरों में भी लोग प्रसाड़ित कर रहे हैं अभी आज एक मरीज आए बोले है और हरो में द्मसित है इसके अंदर यह खास एकंष किसम का वायरस जिसका नाम है 쿠Star räूं एक एंटरो वायरस में तीन परिवार है बार्यवार सोनिफान कोई यह यह संत दूब है तीन होजाता है लेकिन कोई दशमलो एक प्रतिशत ठीक है यानि एक हजार में से एक व्यक्ति में ये नियूरो ट्रॉपिक वाइरस है ये दिमाग में एनकेफिलाइटिस पैदा कर सकता है तो अब ये वाइरस जो है ये छूत से पहल रहे हैं चूने से पहल रहे हैं तो ये परिवार के स्तदस्यों म में हो मल्टिपल मेंबरेंज को इन्वाल्व करें मजएदार बात ये है कि वाइरल बुखार में पैरसिटमॉल दो तो बच्चा बिल्कुर ठीक हो जाता है बुखार उतर गया जब बुखार उतर जाएगा तो वह प्लेफुल है एक्टिव है इंटरेक्टिव है मजए से ऐ डाल उनीदा बिस्तर पकड़े दा